Guys get ready for another cricket comedy video. अगर आपको भी क्रिकेट कॉमेडी पसंद है तो सही वीडियो पे आए हो। तो आज की वीडियो की हाइलाइट्स देख लेते हैं जरा। तो लड़कों, फाइनली पाकिस्तान में भी कोई ऐसा प्लेयर पैदा हो गया है जिसको स्लेजिंग आती है। लास्ट जो ODI match हुआ है उसमें पाकिस्तान की तरफ से गोरों के साथ फनी स्लेजिंग जो हुई है वो बताएंगे आपको।
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
नसीम शाह के फर्स्ट ODI में इंजरी के बाद कुछ कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है कि सेकंड में वो खेलेंगे या नहीं। और पाकिस्तान का मिडल ऑर्डर सेट देकर पीसीबी ने सोचा क्यों ना अब ओपनिंग के साथ छेड़छाड़ कर ली जाए। तो फाइनली fakhar Zaman और इमामुल हक के फैंस के लिए भी गुड न्यूज है। इन सब की डिटेल शेयर करेंगे आप लोगों के साथ और वीडियो का एंड मिस नहीं करना क्योंकि लास्ट पे हम लोग मीम्स भी देखेंगे। तो जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया पहले वो चैनल सब्सक्राइब करके घंटी को जरूर बजा दे ताकि क्रिकेट कॉमेडी की वीडियोस डेली आप तक पहुंच जाए और मेरा 1000 सब्सक्राइबर्स का टारगेट जल्दी पूरा हो जाए। तो गाइस, पाकिस्तान टीम सेकंड ODI के लिए Adelaide पहुंच चुकी है। नसीम शाह से रिलेटेड रिपोर्ट्स आ रही है कि वो फिट है, बस एहतियातन उनको सेकंड ODI में रेस्ट दिया जाएगा। भाई एहतियातन दूसरा मैच भी हार नहीं जाना तुम लोग, इतनी एहतियात पहले कर लेते तो अब एहतियात करने की जरूरत नहीं पड़ती। इन लोगों ने हमें इंटर्नशिप पे आया हुआ लड़का समझ रखा है, कमीने सारे काम हमसे ही कराते हैं, बैटिंग भी बॉलिंग भी। बस यही कहूंगा भाई तुम लोग रहने दो, तुम्हारी जगह वॉशरूम भी हम ही चले जाते हैं। तभी मैं सोचूं कि ये नसीम शाह भाई बार बार इंजर्ड क्यों हो जाते हैं, because of extra workload. Pakistan के बैटर से मैं कहना चाहूंगा कि भाई कुछ तो बैटिंग कर लिया करो। मुझे इस नसीम और शाहीन पे बहुत तरस आता है, इन लोगों ने पता नहीं कैसे सह लिया, मैं होता मैं तो नहीं सहता ये एक्स्ट्रा बैटिंग वर्कलोड। खैर चलो, हमारी तो ऑस्ट्रेलिया के साथ छोटी मोटी सीरीज है। बुरा तो मुझे इंडिया के लिए फील हो रहा है, इनका तो WTC final दाव पे लगा हुआ है। हम भी जीते हुए थे मैच, मैक्सवेल भाई ने तो इशारा भी कर दिया था अपनी विकेट देकर, ये भूरी आंख वाला बीच में नहीं आता तो ये ले गया हमसे मैच। कमीने तेरा काम भी मुझे ही करना पड़ रहा है। अगर हम ये मैच जीत जाते तो ऐसी हाइप मिलनी थी मेरे रिजू की कैप्टेंसी को कि जलजला आ जाना था क्रिकेट में। इस हार के बाद अब मैं फील कर सकता हूँ इंडिया के WTC final और ODI world cup का पेन। सही गालियां देते हैं इस हरामी को।
हर बार मैं कुछ अच्छा काम करने जाता हूँ, वो सड़ा हुआ कुत्ता आके खराब कर देता है।
फनी स्लेजिंग की बात करें तो लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि डेविड वार्नर ने कामरान को लाइव कमेंट्री में रोस्ट कर दिया था।
हमारी जिंदगी का एक ही मकसद है, बदला।
लास्ट वीडियो से याद आया कि तुम लोगों ने अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिया उस वीडियो पे। अभी इस वीडियो के बाद जाओ, एंजॉय करके कमेंट करके लाइक करके आओ। खैर कामी शाह ने बैटिंग में तो कुछ अच्छा परफॉर्म नहीं किया, लेकिन जितनी देर क्रीज पे रहा है वहां भी मजा आया। कमिंस जैसे आदमी को एटीट्यूड दिखा दिया भाई ने, मान गए। और फील्ड पे भी इस बंदे ने गोरों को खूब सताया है, अजीब अजीब आवाजें निकाल रहा है।
अब ये मत सोचने बैठ जाना कि ये क्या बोल रहा है, क्योंकि ये तो कामी को भी नहीं पता होगा। कामी भाई बैटर को डिस्ट्रैक्ट करने का तरीका थोड़ा कैजुअल है।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
नहीं नहीं भाई, कोई तकलीफ नहीं है, very good, keep it up bro. मतलब ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया की ही मार मारी है। एमसीजी का क्राउड, ऊपर से मुंह फट कमेंट्री, फिर पाकिस्तान का पेस अटैक और भाई की स्लेजिंग, पूरा माहौल बना हुआ था। कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि कामरान गुलाम का ये प्रोफेशनलिज्म नहीं था। ओ भाई काम करो अपना, कौन सा ऐसा बड़ा प्लेयर है जो स्लेजिंग नहीं करता? और ये हम एशिया वालों ने ऑस्ट्रेलिया से ही सीखी है। पहले ही क्रिकेट में इतने रूल्स डालकर बोर बना दिया है, ना कोई फड्डे ना कोई लड़ाइयाँ, ऊपर से प्रोफेशनलिज्म और ले आओ बीच में। कामरान ने बैटिंग में स्मिथ के सामने स्मिथ की कॉपी की और फील्ड में वार्नर के सामने वार्नर की कॉपी की। टोटल मिलाकर
भाई मजा आया।
fakhar Zaman के फैंस के लिए गुड न्यूज ये है कि पीसीबी चेयरमैन ने मीटिंग की है फखर के साथ, जिसमें ऑब्वियसली फखर ने अपनी पोजीशन क्लियर की होगी, ऐसा हम अज्यूम कर लेते हैं। पीसीबी का अच्छा मूव तो है, जो मीटिंग हो गई, काफी बातें क्लियर हो गई होंगी। अब फाइनली पीसीबी को रियलाइज हो गया है कि ओपनिंग के साथ छेड़छाड़ सेहत के लिए कितनी हानिकारक है। इनकी ओपनिंग देखकर मुझे तो हंसी ही आ जाती है। हम तीसरे नंबर पे आते हैं बैटिंग के लिए हर इनिंग्स के दूसरे ओवर में। इतनी छोटी सी ओपनिंग हम भी पहली बार ही देख रहे हैं। इससे तो अच्छा है हमें ही ओपन करने भेज दिया करो, ये एक ओवर की प्रैक्टिस तो मैं भी कर लेता हूँ। जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों को मैं बता दूं कि बाबर को ड्रॉप करने पे फखर ने बाबर की सपोर्ट में एक ट्वीट किया था, जो कि पीसीबी को बहुत बुरा लगा कि एक आम सोल्जर बादशाह के अगेंस्ट कैसे जा सकता।
चलिए ना, बात कर, मेरे को जानता नहीं है ये।
और दूसरा उनका फिटनेस का भी इशू है। टोटल मिलाकर भाई का कैरियर खत्म होने वाला था। खैर अब इस मीटिंग के बाद काफी चांसेस है कि ऑस्ट्रेलिया टूर के बाद जो साउथ अफ्रीका का टूर आ रहा है उसमें फखर और इमाम दोनों होपफुली अवेलेबल होंगे। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही, बाकी आज आज की मीम्स देखते हैं। India versus New Zealand series खत्म, अब तो लंदन ही लंदन होगा। विराट भाई मजे, fakhar Zaman ड्रॉप हो गया, मैथ्यू वेड रिटायर हो गया, कोहली मेरे भाई छोड़ दे क्रिकेट, दोनों भाई खेती करते हैं। हेलो जादू, गंभीर के चेहरे की HD photos भेजना। इंपॉर्टेंट मैच में हगना किसको आता है? मैं एक्सपर्ट हूँ, मुझे सब आता है। आकिब भाईजान ये क्या हो गया? मुझे मत पेलो, मैं तो बाहर से आया हूँ, इसको पेलो, ये कैप्टन है। चलो गाइस तुम लोग अपना रोना धोना कंटिन्यू करो, मेरी फ्लाइट का टाइम हो रहा है। Believe me or not, we are 20 run short. Babar भाई we believe you. तो गाइस कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैक्सिमम लाइक्स और सब्सक्राइबर्स चाहिए मुझे इस वीडियो पे। बाकी हंसते रहे, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.